बात करेंगे डुमरी उपचुनाव की। डुमरी उपचुनाव को लेकर सियासत तेज हो गई है और सियासी तपिश बढ़ गई है। ओवैसी के दौरे के बाद से वहां के समीकरण भी कुछ बदले बदले नजर आ रहे हैं। हर किसी की जुबान पर सवाल यह है कि इस कांटे के मुकाबले में जीत किसे हासिल होगी और प्रचार अपने चरम पर है। सी एम हेमंत सोरेन ने भी अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। उनके साथ कई मंत्री भी लगातार वहां प्रचार के लिए पहुंच रहे हैं। वहीं एन डी ए खेमे से भी आजसू के साथ साथ bjp के नेताओं के भी वहां पहुंचने का सिलसिला लगातार जारी है। बाबूलाल मरांडी भी अगुवाई कर रहे हैं bjp की तरफ से और भी कई bjp के विधायक और नेता हर दिन वहां चुनावी सभाओं को संबोधित करने के लिए पहुंच रहे हैं। हमारे साथ हमारे संवाददाता मदन है। मदन, क्या कुछ अपडेट मिल रहा है डुमरी से?
बिल्कुल, देखिए डुमरी में सियासी तपिश जो है वो काफ़ी बढ़ चुकी है और इसे इस रूप में देखा जा रहा है कि एक तरफ जहां सत्ताधारी दल के नेता, मंत्री तमाम ताकतें जो है इस चुनाव को जीतने में लगा चुकी है, वहीं दूसरी तरफ एक ये कह सकते हैं कि फिर से एक बार आजसू और bjp के गठबंधन के परिणाम को भी एक तरह से भांपने की कोशिश की जा रही है कि अगर राज्य में आजसू और bjp की गठबंधन होती है तो फिर वो आगे चुनाव कैसे जीत सकती है। इसका एक तरह से आप देखें तो रामगढ़ में जब चुनाव में हासिल हुई जीत और उसके बाद जो मनोबल बढ़ा bjp और आजसू का, उसका ही नतीजा है कि bjp के तमाम जो बड़े नेता हैं वो भी इस चुनाव प्रचार में पहुंच चुके हैं। इससे भी समझ सकते हैं कि bjp इसे कितनी गंभीरता से ले रही है कि जो झारखंड के प्रभारी हैं लक्ष्मीकांत वाजपेयी, वो भी दो दिनों तक दौरा करते हैं, कई चुनावी सभा को, कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हैं और सीधे तौर पर मैसेज देते हैं कि ये चुनाव हमारे लिए जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये अगर हम जीतते हैं तो फिर दो हज़ार चौबीस के लोकसभा और विधानसभा दोनों ही हमारे लिए आसान हो जाएंगे, क्योंकि एक माहौल तैयार होगा और उस माहौल को लेकर के वो आगे आगे बढ़ेंगे। तो हम इसलिए कह रहे हैं कि एक तरफ जो है bjp आजसू के भी दाव जो है वो काफ़ी मुश्किल भरे हैं कि ये जो चुनाव परिणाम जो भी आए उससे दोनों का भविष्य तय होगा।
बिल्कुल मदन, और डुमरी के चुनाव में एक बात देखने को मिल रही है, चूंकि चुनाव जब भी चलता है, प्रचार चलता है, तो पुरुषों का मन में क्या है, पुरुषों के मन में क्या कुछ है, ये सब कुछ पता चल जाता है, तो जीत को लेकर ये भी स्पष्ट हो जाता है। लेकिन इस बार दो महिलाएं आमने सामने हैं और मुख्य मुकाबला उन्हीं में है, तो जाहिर सी बात है आधी आबादी भी काफी उत्सुक है चुनाव को लेकर। आधी आबादी के मन में क्या चल रहा है इसे लेकर कोई कयास तक नहीं लगा पा रहा।
देखिए, ये भी एक तरह से आसान नहीं है। किसी एक प्रत्याशी को आप ये कह दें कि उनको महिला का समर्थन मिल रहा है, यानी कि एक प्रत्याशी अगर महिला होती दूसरा पुरुष होते तो फिर थोड़ी चुनौतियां थी। इसीलिए थोड़ा और मुश्किल है कि दोनों तरफ से महिलाएं हैं और दोनों के पास जो है अपनी अपनी व्यवस्थाएं हैं। जो आप कहते हैं कि सिंपैथी वोट होता है उसे भी बटोरने की कोशिश अपने अपने तरीके से की जा रही है। एक तरफ जहां स्वर्गीय जगन्नाथ दा की जो मौत हुए, मंत्री पूर्व मंत्री रहे, उस दूसरी तरफ जो यशोदा देवी है वो भी अपने पति के खोने की बात करती है। उनके जो बेटे हैं वो एक गंभीर बीमारी से ग्रसित हैं, वो लोगों से अपील कर रहे हैं कि भाई हमें हम रहें या ना रहें, साल भर या दो साल चार साल जो भी रहे, उसके बाद मेरे माँ को आप लोग ही देखेंगे। तो ये तमाम चीज़ें जो अपील है वो भावनात्मक रूप से भी की जा रही है और इसीलिए सिंपैथी वोट भी जो है एक दूसरे की ओर बंट रहा है। तो हम ये कह सकते हैं कि सीधे तौर पर आप इसमें ये नहीं कह सकते कि एक तरफ किसी का पलड़ा जो है झुका हुआ है। तीसरा जो महत्वपूर्ण फैक्टर हुआ है वो है ओवैसी की एंट्री। ओवैसी के एंट्री के बाद मुस्लिम वोटरों का रुख किधर होता है ये भी एक मायने रखेगा। तो इसीलिए तमाम जो राजनीतिक दल है वो उनकी निगाहें जो है वो कुर्मी वोटर और अल्पसंख्यक वोटर पर ही टिकी है कि आखिर ज़्यादा से ज़्यादा कैसे उसे अपने हिस्से में किया जाए ताकि जीत के आंकड़े जो है, जीत के जो नंबर्स चाहिए वो मिल सके।
बिल्कुल देखने वाली बात यह होगी कि अभी जो चुनाव प्रचार में तीन दिनों का वक्त बचा हुआ है तो चुनाव प्रचार क्या रंग लेता है और मुख्य रूप से समर्थन किसे हासिल होता है वहां के मतदाताओं का। और आधी आबादी जिस तरह से मुखर है उससे लग रहा है कि वोट प्रतिशत, मदन वोट प्रतिशत की बात की जाए तो वोट प्रतिशत भी काफी बढ़ेगा लगता है, क्योंकि उपचुनाव में लोग उतनी दिलचस्पी नहीं लेते, लेकिन यहाँ दो महिलाओं का मामला है तो लोगों में उत्सुकता भी ज्यादा दिखाई दे रही है।
देखिए, एक महत्वपूर्ण सवाल ये जो है कि जो देश स्तर पर जो दो सौ रुपये गैस सिलेंडर के दाम कम हुए हैं वो भी इस उपचुनाव से पहले हुए हैं। तो इसलिए आज jmm के जब महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य प्रेस वार्ता कर रहे थे तो उसका भी जिक्र करते हैं कि ये लोगों की आंख में धूल झोंकने का काम किया गया है और इसे चुनावी स्टंट भी करार दिया गया है। तो अब महिलाओं के लिए गैस सबसे बड़ा चीज़ है। आज के दिनों में धुआं से छुटकारा मिला है, तो जब उसमें थोड़ी सी कटौती हुई है, राहत दी गई है, तो उसका भी राहत हो सकता है। और दूसरी बात यह है कि महिलाएं अब जागरूक हैं, उन्हें अब आप सीधे तौर पर ये नहीं कह सकते कि आप जाकर के उन्हें कन्विंस कर दिए और फिर वो जो है अपनी बातें, आपकी ही बात को वो मान लेंगे। आजकल सभी समझदार हैं, इसलिए महिलाएं भी अपने हिसाब से जो उम्मीदवार उनके लिए सटीक बैठती है, जो उनके पहुंच में होती है, जिनसे उम्मीदें हैं कि अगर वो जीतती हैं तो हमारे बीच रहेंगी, हम जो समस्या लेकर जाते हैं तो वो कितना वो उसका निदान कर सकती हैं, इन तमाम अपेक्षाओं के साथ लोग उम्मीदवार को चुनते हैं। तो आने वाला वक्त बताएगा कि ये जो कांटे के टक्कर हैं उसमें ताज किसे मिलता है और किसकी हार होती है।
चलिए, ये देखना दिलचस्प होगा कि ताज किसके खाते में जाता है और जीत किसे मिलती है, किसका उत्साह बढ़ता है, क्योंकि आने वाले कुछ महीनों के बाद लोकसभा के चुनाव भी होने हैं। फिलहाल हमारे साथ है इतना ही, हमें दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए News22Scope। नमस्कार।
Jharkhand Bihar की तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए देखिए news बाई स्कोप अब जियो टीवी पर भी उपलब्ध। इसके अलावा तमाम बड़े सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी उपलब्ध है। बिहार में सिटी केबल पर चैनल नंबर दो सौ बत्तीस पर।
I I T J E E NEET aspirants के सपने को पंख देने आ गया है कंप्लीट सॉल्यूशन इंस्टीट्यूट। यहाँ है smart classroom, one to one doubt clearing session, ask the expert, video solution और भी बहुत कुछ। मतलब हम करेंगे आपको गाइड, बनेंगे आपके mentor. Foundation classes from class six onwards. For your bright future visit Complete Solution Institute.
इस स्वतंत्रता दिवस आजादी का जश्न मनाए वाइल्ड वादी वाटर पार्क में, जहां एक से तीस अगस्त तक पाए
Amusement park, bird park, zip line, hurdle swimming, water park, three sixty cycle, spinner, trampoline, bungee जैसे कई बेहतरीन ऑफर मात्र सौ रुपए में।
वाइल्ड वादी water park Ranchi. Call nine three zero four eight one six double eight zero.